Hello students, welcome to my channel. Students, आज की जो वीडियो होने वाली है भाई किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की नहीं है, लेकिन आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन लेके मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। वो इंफॉर्मेशन क्या है, देखिए स्टूडेंट्स, नॉर्मली सभी का Aadhaar card तो है ही और सभी के पास में PAN card भी है, लेकिन यदि आपका Aadhaar card PAN card से लिंक नहीं है तो फिर आपको परेशानी आने वाली है। तो चलिए हम देखते हैं आखिरकार कौन सी वो परेशानी है। यहां पर इस परेशानी को समझने के लिए वैसे तो आपको न्यूज में मिल ही गया होगा, जैसे ही आप income tax dot G O V dot in पर जाएंगे तो यहां पर आपको एक पट्टी यहां पर देखिए, यहां पर देखने को मिल रही है, यहां पर एक लाइन चल रही है। इसमें क्या है, अभी लास्ट डेट आधार को लिंक करने की PAN card से 31 मार्च थी। अगर आप 31 मार्च तक अपने आधार को अपने PAN card से लिंक करते तो एक हजार रुपए आपको पेनाल्टी देनी पड़ती, और यदि आप उसके बाद अगर उसका आप, उम, आधार को PAN card से लिंक करते तो दस हजार रुपए आपको पेमेंट करना पड़ सकता था। लेकिन 31 मार्च की डेट को बढ़ाकर अब कितना कर दिया गया है, जून कर दिया है, 30 जून तक आप अगर अपने PAN card को Aadhaar card से लिंक करते हैं तो आपका कितना पेनाल्टी लगेगा, सिर्फ एक हजार रुपए। लेकिन अगर आप उसके बाद करते हैं तो आपका दस हजार रुपए पेमेंट लगने वाला है पेनाल्टी के रूप में। तो सबसे पहले तो घबराने की बात नहीं होती है, कोई भी जब इंफॉर्मेशन दी जाती है आप पहले तो चेक करिए कि आपका आधार लिंक है क्या आपके PAN card से। तो सबसे पहले करना क्या है, तो देखिए income tax dot G O V dot in पर आना है आपको, और यहां पर आपको कहां जाना है, Link Aadhaar स्टेटस। जैसे ही आप Link Aadhaar स्टेटस पर जाएंगे तो आपको सबसे पहले क्या करना है, वैसे तो अभी देखिए 31 मार्च लास्ट डेट थी तो साइट भी बहुत बिजी है, लेकिन फिर भी हम यहां पर देखेंगे। यहां पर आपको अपना Aadhaar card नंबर डालना है, PAN card नंबर डालना है सबसे पहले तो आपको यहां पर, ठीक है ना। और इसके बाद में आपको यहां पर नीचे की ओर आपको यहां पर अपना आधार डालना है। Aadhaar number आप जैसे ही डालेंगे तो फिर आपको यहां पर एक काम और करना है कि यहां पर व्यू Link Aadhaar स्टेटस, जैसे ही आप आधार स्टेटस चेक करेंगे तो देखिए हमारा क्योंकि आधार PAN card से लिंक है और हमारे एक हजार रुपए इसी चीज के बच गए हैं कि हमारा ऑलरेडी PAN card आधार से लिंक था और your PAN card is already linked to given Aadhaar, ठीक है ना। हम इसको क्लोज कर देंगे। चलिए ये बात तो हो गई हमारी कि भाई लिंक है जिनका, तो उनको पैसा बिल्कुल भी नहीं देना पड़ेगा। लेकिन अब जिनका लिंक नहीं है उनके पे यहाँ पर मैसेज क्या आएगा, तो यहाँ पर होम पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये इकतीस जून वाली लाइन तो वैसे भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, last date linking PAN with Aadhaar has been extended till thirteenth June 2023, ठीक है ना। अब आप यहाँ पर आएंगे, अब आपको क्योंकि लिंक करना है, आपका आधार लिंक नहीं है, एक हजार तो देना ही पड़ेगा। आप सोचो कि आपके एक हजार रुपए बच जाए अगर आपका लिंक नहीं है, तो फिर अगर आप रुक गए तो फिर आपको दस हजार रुपए भुगतने पड़ेंगे। तो अब आपको क्या करना है, लिंक आधार पे करेंगे क्लिक, थर्ड नंबर का ऑप्शन है, और आप यहां पर जैसे ही आएंगे तो यहां पर आपको PAN number डालना पड़ेगा, यहां पर Aadhaar card नंबर आपको यहां पर एंटर करना पड़ेगा, और इसके बाद होगी आपकी प्रोसीजर कि आखिरकार कैसी क्या इसकी प्रोसीजर है। अब अगर हम इसको समझें कि लिंक कैसे करना है, तो देखिए स्टूडेंट्स, मैंने आपको यहां पर बता ही दिया है कि आपको लिंक कैसे करना है। रही बात कि आखिरकार में प्रोसीजर क्या है, तो सिर्फ मैंने आपको आज इंफॉर्मेशन दी है कि इसकी डेट इकतीस जून हो गई है, और अगर आपका अभी तक आपने लिंक नहीं करा है तो आप अभी सिर्फ आपको एक हजार पेनाल्टी दे, देनी है, और अगर आपने फिर भी नहीं करा तो आपको कितना दस हजार रुपए देना है। कैसे इसको आपको यहाँ पर ऐड करना है तो आपको इस लिंक पे जाके नॉर्मली वैसे तो आप समझ सकते हो इसको, लेकिन अगर नहीं भी समझ पाओ तो यूट्यूब पर इनफ वीडियोस डली हुई है कि कैसे हमें इसको लिंक करना है Aadhaar card से, तो वो पूरा प्रोसेस वीडियोस को देख लीजिए, उसके बाद आप पर बन जाएगा। आज की वीडियो में सिर्फ हम आपको इन्फॉर्मेशन देना चाह रहे थे क्योंकि हमसे बहुत यूजर्स जुड़े हुए हैं, हमारा एक बड़ा परिवार हो गया है Success With You का, और अगर आप हमसे जुड़े हैं और हो सकता है आपने किसी और माध्यम से PAN card Aadhaar card link करने की वीडियो नहीं देखी थी या ये, ये इन्फॉर्मेशन आपके पास नहीं थी, तो हमारा फर्ज था कि आपको एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोस के साथ साथ आपको ऐसी वीडियो भी दें जिनसे आपको एक लंबे बड़े खर्च से आप बच सकते हैं। स्टूडेंट्स, यदि हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, साथ में ही एक इंफॉर्मेशन और आपको, जैसा मैंने आपको बताया था, हमारी वेबसाइट भी यहाँ पर आ चुकी है। आप विजिट करेंगे Success With You dot net तो आपको यहाँ पर इनफ कंटेंट अब आपको देखने को मिलेगा, चाहे वह एजुकेशन से रिलेटेड हो, वो सीपीसीटी मटेरियल हो, मतलब सीपीसीटी का भी जितना भी कंटेंट है आपको वो भी मिलेगा, सीपीसीटी की टेस्ट सीरीज भी फ्री में मिलेंगी, शॉर्ट हैंड का भी स्टडी मटेरियल मिलेगा, प्लस शॉर्ट, शॉर्ट हैंड में जो टेस्ट सीरीज है इनफ आपको टेस्ट देने के लिए फ्री में मिल जाएंगे, इनका भी आप फायदा लीजिए। साथ में आपको यहाँ पर गवर्नमेंट की जो स्कीम होंगी वो स्टूडेंट्स आगे जाकर आपको सभी गवर्नमेंट्स की स्कीम भी हमारी इस वेबसाइट पे मिलेगी, तो कम से कम एक बार विजिट करें, देखें, अगर आपको पसंद आता है तो रेगुलर आप इस को हमारे देख सकते हो। विश्वास है मुझे, जिस तरह से आप लोगों ने हमारे चैनल को पसंद करा है उसी प्रकार से हमारी इस वेबसाइट को अभी आप पसंद करेंगे। स्टूडेंट्स, हमारे यह वर्क आपको अच्छे लगते हैं तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।